हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई चैनल लाइफित रंजना, आज मैं आपको ओयल फ्री मिक्स वेजटेबल पिकल बताने वाली हूँ, खटा मीठा बहुत टेस्टी अचार है, और जिसको खाने के बाद आप यकीन माने आपको जरा भी केल नहीं होने वाला है, इसमें बहुत यह कद्दू, पंकिंग और यह गाजर है एक बाउल, यह है सिर्का हाफ कप और इसमें मैंने रेड चिली को सोख कर लिया, यह स्चार है, होल स्पाइस, हाफ कप शुगर, एक कप पानी, यह जो मैंने वेनेगर यूज किया है, नॉर्मल वाइप वेनेगर है, एपल सीड़ आप यूज कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा इसका फ्लेवर चेंज हो जाता है, तो यह मैंने एक पैन में पानी ले लिया है, और इसमें मैं शुगर और स्टार, आच्छा आप स्टार होल स्पाइस की जगे, आप सिनेमन, क्लोव, अपने टेस के अकॉर्डिंग कुछ भी हो यह मैं इसमें नमक एड़ कर रही हूँ, यह मेरा रॉक सॉल्ट है, इसका मैं पेस्ट बना लूँगे, जब कहाने जाते हैं, तो उसमें मैंने देखा है, कि यह वला कई बरी सर्वता है, इसको आप पिकल, सैलेड, कुछ भी कह सकते हैं, यह दिखिए है, शुगर अच्छा स्टार हो गई है, सिर्फ मेल्ट करना है, अब हम प्लेम को आफ कर देंगे और सारी जो वेजिटेबल्स हैं वो इसमें हम एड़ कर देंगे इस पिकल को आप अपना इंडियन खाना कोई भी ताल चावल सबसी पराठा आप इसको नूडल्स के साथ प्राइड राइस मंचूरियन के साथ किसी पी चीज के साथ आप इसको खा सकते हैं यह मैंने इसमें वेजिटेबल्स को सोख होने के भी छोड़ दीए है इस हमारा पिकल के रीड़ी है अब मैं इसे हगग 5-6 घंटे के लिए इसको ऐसे ही इसमें वेजिटेबल्स को सोख होने के भी छोड़ दीए वेनेगर अपने आप में ही इतना ज्यादा बैनेफिशल होता है हमारी हेल्थ के लिए कॉलेस्ट्रॉल रिडियूस करता है हमारा गुलुकोस लेवल मेंटेन रखता है वेट तो डिडियूस करता ही करता है देखिए पिकल को भीगाएवे एकदम चाह से पाच आवर हो गए है और यह मैं इसको एयर टाइट कंटेनर में भर लूँगी और इसको हमें रफ्रिजेटर में रखना है इसको हम 15 देस तक यूज कर सकते हैं इसमें जैसे मैंने पंकीन और खीरक इसको पील नहीं किया है क्योंकि से इसमें क्रंच रहता है यह हमारा टेस्टी पिकल एक पंडेडी है हेल्थी आप इसको बनाएए और अपने व्यूज मेरे साथ शेयर केजिए अगा नेरा चैनल अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब देजिए